CCL रिजिनल इस्टोर से डकैती मामले में 3 और आरोपी ग्रिपता सुरपुर जिला के विष्रापूर CCL के रिजिनल इस्टोर में करिब 3 वहने पहले सुरत्चा कर्मीयों की मोजूद्गी में हुए 15 लाक रुप्ए के केबल डकैती मामले में विसराम पुलिस ने आज घटना के बाद से फरार तीन और आरोपियों को गिरिपतार कर जिल पहुँचा दिया विसरामपूर पुलिस ने बताया कि एसीसेल विसरामपूर छेतर के रिजिनल इस्टोर में पिछले दिनों 11 अगस्त की मध्यरात्री आरोपियों ने सुरक्षा कर्मियों की मौझूदगी में करीब 14 लाख रुपए के बेसकिमती केबल की डखेती की थी जिसकी माद 14 लाख रुपए से अधिक रही 643 मिटर बेसकिमती कापर केबल की चोरी कर ली गई थी कुछ आरोपियों को पुलिस पहले ही पकड़ चुकी है 154 विश्रामपूर को पकड़ लिया है जिने पुलिस ने न्याले में पेश किया और जेल भेद दिया विश्रामपूलिस ने बताया कि मामले में अब तक 17 लोगों के अलावा एक नबालिक को भी गरिपतार किया गया है अब भी मामले में कुछ लोग फरार बताया जा रहा है जिसकी पुलिस लगातार खोजबीन कर रही है इस मामले में धारा 457, 380, 395, 412 समेथ लोग संपती नुकसान निवाराण, अधिनाम 1984 की धारा 3M4 तथा 25 आर्म्स एक टकतार अपराद दर्ज है